शावण मां सवे स्पीड पकडी छे शीव भक्तो पोत्पोता ना आराध्य देव शीव ने रिजवा माटे शीव पूजा करी रहाया छे पाटन शहर मां शीव मंदिरो नी एक अलग ओलक छे तो तेनो इतियास पन अनोखो छे शीव भक्तो नी आस्थाने लईने तेमनी मलोकामनाओ पूण थाई छे त्यारे शीव नी साथे जाने जीवनू मिलन होई तीवी भाव उम्टे छे पाटन मां अंदाजे 500 वर जुनू केदारेश्वर महदेव शीव लिंग आवेले उचे है आशीव लिंग नी स्थापना बाद एवी लोकवाई का छे केदर वर्षे शीव लिंग चोखा भार वदे छे शीव भक्तो माटे आबाबत ने लईने कोई शंका नथी अने पूरी श्रद्धा साथे केदारेश्वर शीव लिंग नी पुजा थाई छे केदारेश्वर शीव लिंग ना इतियास नी वाद करिये तो पाटन शहर ना मध्यमा आवेल लोटेश्वर विस्तार नू केदारेश्वर महदेव नो इतियास रोचक छे आ शिवलिंग दर वर्षे चोखा भार वदी रहु होवानू अनुमान भक्तों मा चर्चाई रहुशे आ केदारेश्वर महादेव पांसो वरस जुनू होवानू आ विस्ताना रैशो जणावे शे आ केदारेश्वर महादेव नू शिवलिंग नी अलग प्रकार नी ओलक छे आमतों शिवलिंग नो आकार परंपरागत गोल होई छे परन्तों आ शिवलिंग एक अलग छाप उभी करी छे जेते समय आ शिवलिंग धरती ढंक हसे अने सम्यान तरे आ शिवलिंग जेम जेम बहार आउतु गईू, तेम तेम फेरफार नजरे पड़ता, हालना समय मा आ शिवलिंग पर आँक, ब्रमर, कान, नाक, शिंगडा, चारपग, पुछली सहीत, नंदी, पोठियों नी छाप मजुद छे, शिव भक्तों ने माटे शिव पटेल मोधी सहीत ना तमाम समातना आगेवानों नी एक मिटिंग मलियती, अने मंदीर नु गर्द गरु, अकबंद राखी मंदीर नो जिर्णों धर करवो, अने आ मंदीर जीर्ण शिर्ण अवस्थामा हतु, थोड़ा समय पेला आ मंदीर नो जिर्णों धर थायो छे, आम आ मंदीर दर्वर्षे, चोखा बार वत्तु होई लोको ना श्रद्धानु कैंद्र बनी शे, अही त्रोण समय एवा आर्ती पुजा सहीत विवित धर्मी कारेक्रमों यो जाये शे